नमस्कार, आज हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जो कि सिंगल हड्डी है। जी हाँ, जिनका वजन बहुत कम है, बहुत सूखा सा शरीर है। अगर वेट बढ़ाना चाहते हैं तो वेट बढ़ाने की कोई भी दवा, चूर्ण, चटनी, टॉनिक, प्रोटीन पाउडर या कुछ भी सप्लीमेंट लेने से पहले आयुर्वेद की ये बात आपको ध्यान रख लेना बहुत जरूरी है। पूरी की पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का ओज आयुर्वेद में, जहां हम बात करते हैं केवल शुद्ध और सही आयुर्वेद के बारे में, और उसी में से आज हम बात कर रहे हैं वजन बढ़ाने के बारे में। weight gain करने के ऊपर हमने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो डाले हैं और कई सारी औषधियां भी बताई हैं कि भाई ये औषधि weight gain करने में मदद करती है, जैसे कि अश्वगंधा, शतावरी या विदारी, इस तरह की चीजें, या फिर उड़द जैसी जो चीजें हैं। वो 20-25 से ज्यादा वो वीडियोस होंगे, आप वो देख सकते हैं। उनको देखने के बाद या आप में से कई सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने हर तरह की औषधि खा ली है। आयुर्वेद का जो कुछ बोला वो भी खा लिया है, यूनानी, नेचुरोपैथ, होम्योपैथ, एलोपैथ, जो कोई सप्लीमेंट बोला, किसी ने बोला कैल्शियम कम है तो वो खा लिया, आयरन कम है वो खा लिया, B twelve, D three, protein powder सब सब खा लिया, फिर भी वजन नहीं बढ़ रहा है। अब क्या करें, वजन, शरीर बहुत पतला है। तो आप फिर वजन के पीछे ना जाकर सबसे पहले एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझे आयुर्वेद का। आयुर्वेद में प्रकृति के बारे में कहा गया है, ठीक है, एक नेचर एक नाम की चीज होती है जिसमें हमने आपको बताया था कि सात तरह के शारीरिक प्रकृति होती है, वात पित्त कफ, वात पित्त पित्त कफ, कफ वात और एक मिक्स वाली त्रिदोषज मतलब जो प्रकृति होती है। उसमें से जो लोग वात डोमिनेंट प्रकृति हैं या वात पित्त डोमिनेंट जो प्रकृति है, उन लोगों का वजन नहीं बढ़ता, ये उनका नेचर है, वो उनका नेचर है। अगर आपका जन्म से ये नेचर है कि आपका शरीर बहुत दुबला पतला है, तब आप वजन बढ़ाने के चक्कर में मत पड़ो। जी हाँ। सेकेंड पॉइंट, अगर आपका जेनेटिक ही ऐसा है, मतलब आपके बाप दादा परदादा जो कुछ थे या माँ मामा ये सब का जो खानदान था, वहां से ही अगर लोग दुबले पतले ऐसे रहे हैं तो भी आप weight gain करने के बहुत ज्यादा चक्कर में मत पड़ो। एक और चीज, अगर आप ऐसी जगह पे रहते हो जहां की लोग ज्यादातर दुबले पतले ही होते हैं, जैसे कि कच्छ साइड का एरिया है या आप राजस्थान के कई साइड के एरिया देखो, वहां के मैक्सिमम लोग दुबले पतले या थोड़े से कम शरीर वाले हैं, मतलब उनका शरीर बहुत भरा भरा नहीं है, थोड़ा सा पतला स्लिम बॉडी वाले लोग हैं। अगर इस तरह के कुछ भी फैक्टर हैं तब आप weight gain करने के चक्कर में मत जाओ। क्यों मत जाओ? देखिए, प्रकृति जो है उसे कोई नहीं बदल सकता। जन्म के समय जो आपकी प्रकृति फिक्स हो गई है, जो नेचर फिक्स हो गया है, वो कभी भी चेंज नहीं होता। तो अगर आपके बॉडी का नेचर ही ऐसा है पतला होना, तो जबरदस्ती आप इसे अगर weight gain करने के चक्कर में जाएंगे कि नहीं मैं बहुत ही दुबला पतला दिखता हूँ, लोग बोलते हैं कि जैसे हैंगर के ऊपर एक कपड़ा डाल दिया ऐसे दिखता है, फिर भी आप किसी भी तरह के टॉनिक या किसी भी चीजों के पीछे मत जाओ। आपने 5-10 साल ट्राई कर लिया है, वेट नहीं गेन हो रहा है, नेचर को स्वीकार कर लीजिए। क्यों? जैसे कि समझिए एक हिरण है और एक हाथी है। अब इस हिरण को कभी भी हाथी बनने में इंटरेस्ट नहीं है। हिरण का नेचर है कि वो दुबला पतला रहेगा, यहाँ वहाँ उछलता उछलता रहेगा। वैसे ही इस हाथी को हिरण बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है कि यार मैं तो बहुत भारी भरकम शरीर का हूँ, मैं जंप नहीं मार पा रहा हूँ, मुझे भी हिरण जैसे बनना है, ऐसा नहीं है। तो आप जो जानवरों को देखेंगे वो उनका जो नेचर है वो उस नेचर के हिसाब से जीते हैं। ऐसे ही जन्म से हमें जो बॉडी मिल गई है, हमें जो प्रकृति मिल गई है, उसे स्वीकार करके उसके हिसाब से लाइफ जीना ज़्यादा फायदेमंद है। वरना होता क्या है, जब हम प्रकृति स्वीकार नहीं करते, जैसे कि पित्त प्रकृति वाले हैं, उनका ऐसा होता है कि जन्म से ही उनके शरीर में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। ये गर्मी ज़्यादा होने के कारण जवानी में ही उनके बाल सफ़ेद होना या झड़ जाना, ये उनका नेचर है। अब जब हम इस नेचर को स्वीकार नहीं करते तो आप देखो क्या होता है, हजारों तरह के आप डॉक्टरों को दिखा कर आते हैं, आप बहुत सारा पैसा, ये वाला तेल, ये वाला शैम्पू, ये वाला टॉनिक, बस ये लगा लो, ये कर लो, आप सब कर लेते हैं। और वो सब करने के बाद क्या होता है, केवल आपको फ्रस्ट्रेशन या फिर डिप्रेशन होता है। ऐसे लगता है यार एक तो मेरे बाल भी जा रहे हैं, मेरा पैसा भी जा रहा है, मेरा शरीर भी बर्बाद हो रहा है। यही चीज आपके साथ होती है। अगर आप नेचर से या आपका जेनेटिक, आपका जीन्स ऐसा है कि आप दुबले पतले ही रहोगे, या आयुर्वेद में कुछ तरह की धातुएं हैं, जैसे ज्यादा करके जो रससार पुरुष होते हैं, अब सात तरह की धातुएं हैं, इन सात तरह की धातुओं का भी, या कुछ लोग ओज सार या सर्वसार ऐसे भी बोला गया है, उन धातुओं के भी अलग-अलग कैसे शरीर होंगे उसके बारे में आयुर्वेद में वर्णन किया गया है। तो ज्यादातर जो रससार वाले पुरुष होते हैं या फिर जो मज्जासार पुरुष होते हैं वो दुबले पतले ही देखने मिलते हैं। मज्जासार के बारे में तो ऐसे आया है कि वो दुबले पतले रहेंगे पर शारीरिक ताकत बहुत ज्यादा रहेगी, जिनके शरीर में मज्जा धातु की सारता या मज्जा धातु की डोमिनेंस है। ऐसे ही जिनके शरीर में रस धातु की डोमिनेंस होती है वो ज्यादातर पतले देखने मिलते हैं। तो अगर आपका नेचर ऐसा है कि आप पतले हो, तब औषधि के पीछे या किसी भी टॉनिक के पीछे अपना टाइम और पैसा मत बर्बाद करो, स्वीकार कर लो। जैसे कि इसका अपोजिट जो मेदसार पुरुष या कफ प्रकृति के पुरुष होते हैं, उनके साथ आप देखिए वो एक्स्ट्रा वजन से परेशान है। उनके साथ ऐसा है कि थोड़ा सा भी कुछ खा लिया तो weight gain हो जाता है, थोड़ा भी कुछ मीठा खा लिया या थोड़ा सा भी कुछ तेल का खा लिया तो weight gain हो गया। क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी की टेंडेंसी, उनके बॉडी का नेचर या टिश्यू फॉर्मेशन होने का जो उनके शरीर में स्ट्रक्चर है वो इसी तरह से है। तो बजाय उसके लड़ने के, कभी भी नेचर से लड़ने के बदले उसके साथ जीना ये ज़्यादा फायदेमंद है। अब मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ कि अगर आपका नेचर ही है पतला होने का तो आप औषधियाँ और बाकी चीज़ों में अपने पैसे बर्बाद मत करो। मेरे ऐसे कई फ्रेंड हैं जो कि कॉलेज टाइम से, स्कूल टाइम से भी हैं, और जब से हमने चिकित्सा चालू करनी शुरू की है वो लोग ने एक एक टाइम पे 10-10 किलो च्यवनप्राश खाया है। मतलब समझो ठंडी का मौसम चालू हुआ, दो तीन महीने पे जो हमने स्पेशली खुद उनके लिए च्यवनप्राश बनाया था, खुद सभी औषधियां लाकर खुद करके कि ठीक है भाई इसका कैसे भी वजन बढ़ जाए, तो 10-10 किलो 12-12 किलो च्यवनप्राश खा के, नरसिंह रसायन जैसी चीजें खा के, या जो भी शतावरी विदारी है सो सब कुछ, मतलब दो दो तीन तीन चम्मच तक पूरा भर भर के शतावरी, भैंस का दूध, भैंस का घी तक खिला के उनका वजन नहीं गेन हुआ। वो वैसे की वैसे ही थे। 45 किलो है तो 45 ही किलो, बहुत बढ़ता था तो 46 47 या बहुत हुआ तो 48 तक जाते थे, फिर थोड़े दिन बाद 45 पे आ जाते थे। तो ये उनकी बॉडी की टेंडेंसी थी। तो बाद में हमें ये समझ में आया, आयुर्वेद की और डिटेल देखने के बाद पता चला, अगर उस प्रकृति को हम चेंज करने बदलने जाएंगे तो उसमें ये होगा कि आपका पैसा जाएगा, आपका टाइम जाएगा, प्रकृति तो चेंज नहीं होगी और आप अपने आप को और दुखी करते जाएंगे। पर उसी अगर आप प्रकृति को स्वीकार कर लेंगे और मान लेंगे हाँ भाई मेरा शरीर ऐसा ही है, मैं पतला हूँ, बात खत्म। उसके कुछ फायदे भी हैं, जैसे आप पतले लोग हैं तो एक रिक्शा में चार पांच लोग बैठ सकते हैं, मोटे के साथ ऐसा नहीं हो सकता। या जो पतले लोग हैं उनको ज़्यादा जगह की जरूरत नहीं पड़ती। आप कुछ भी पॉजिटिव चीज़ भी उसके लिए मान के लीजिए कि दुनिया में भाई जो लोग मोटापे से परेशान है, मोटे लोग भाग दौड़ नहीं कर सकते, पतले लोग जो है वो कोई भी पतली गली से निकल सकते हैं, कहीं भी जो छोटी मोटी जगह है वहाँ एडजस्ट हो सकते हैं। तो पॉजिटिव या कुछ भी मान के लीजिए, पर अपनी प्रकृति से लड़ने के बजाय उसे एक्सेप्ट करना मान लीजिए। ऐसे ही मोटे लोगों के लिए भी है कि मेरे पहचान के बहुत से फ्रेंड है कि जन्म से ही उनका वजन ज्यादा है। अब वजन ज्यादा होने के कारण क्या होता है कि वो देखते हैं टीवी में, ओहो अच्छा सिक्स पैक, अच्छा ये ये ऐसा स्लिम बॉडी, उनके अरमान बहुत होते हैं, वो सब कुछ कर लेते हैं, डाइट वाइट से लेके छः डेढ़ डेढ़ दो दो साल तक जिम किया है, पर थोड़ा सा वजन कम होता है और फिर से छोड़ दिया तो फिर से बैक टू द पेविलियन वैसी हालत हो जाती है। तो आज की वीडियो का ये सार है, प्रकृति को समझिए। प्रकृति के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियोस डाल के रखे हैं। अगर आपका नेचर वैसा है तो उससे लड़ने के बजाय उसे एक्सेप्ट कर लो और वैसी लाइफ को जीने की कोशिश ज़्यादा कीजिए, जैसे कि दूसरे प्राणी या फिर जानवर कहते हैं। हाँ, किसी बीमारी के कारण आपका वजन बढ़ गया, वह बढ़ गया या घट गया, समझो कि आपको हाइपरथायराइडिज्म हो गया था और वजन कम हो गया है, या हाइपोथायराइडिज्म हो गया था और वजन बढ़ गया है, कोई एक्सीडेंट हुआ था, कोई टीबी वीबी जैसी बीमारी हुई थी और शरीर पतला होते जा रहा है, बीमारी के कारण अगर शरीर बढ़ गया है या घट गया है तब तो वो बैलेंस किया जा सकता है या उसके लिए औषधि की जा सकती है। बट जो चीज़ नेचर से आई है, जो चीज़ जेनेटिक आई है, उसे चेंज नहीं किया जा सकता। यही बात आयुर्वेद के शास्त्र भी कहते हैं, जिसे कि बीज दोष नाम का शब्द आया है कि भाई जैसा बीज था वो बीज का फल वैसे ही होगा। अब जन्म के समय से ही आम का बीज था, वो आम का पेड़ सोचे कि मैं नीम बन जाऊं, बरगद पीपल बन जाऊं, नहीं बन सकता। जो ऐसे ही जन्म के समय जो नीम का बीज था, वो नीम का बीज सोचे कि मैं आम बन जाऊं, कलिंगर बन जाऊं या फिर गन्ना बन जाऊं, नहीं बन सकता। तो नेचर को स्वीकार कीजिए, शरीर से लड़ना, दिमाग से लड़ना बंद कर दीजिए। ये आपके शरीर, मन और फ्यूचर सभी के लिए अच्छा होगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।